हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको 1993 की सलिव है एक थ्रिलर मिस्ट्री मूवी एक्स्प्रेंट करने वाला हूँ इस मूवी में हमारी मेन गारेक्टर बिल्डिंग में मूव होती है पर यह बिल्डिंग बहुत ही अजीब है मूवी जैसे प्रोग्रेस होती है तो बहुत ही अजीब हो गरीब चीज़े उसे पता चलती है तो चलिए इस मूवी को एक्स्प्रेंट करना स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और एक लड़की अपनी बैलकने में खड़ी होती है उसके पास एक आदमी आता है और उसे पूश कर देता है यह जो incident हुआ था इसे अब कुछ दिन गुजर चुके है जिस apartment में incident हुआ है उसी apartment को हमारी main character जिसका नाम है कारली यह अब देख रही है उसके agent उसे सब कुछ घर के बारे में बताती है और कारली को भी एक घर बहुत पसनाता है नेकसी में हम देखते है कि कारली जब काम पर होती है तब उसे call आता है इस घर को buy करने के लिए उसका application अप्रू हो चुका है यह application इतनी जल्दी अप्रू हो जाएगा यह एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी क्योंकि कभी भी इतनी जल्दी नहीं होता कारली फिर अपना सब सामान लेकर उस flat में move होने के लिए ready होती है वो अपना सामान लेकर जा रही थी और उसके दोनों hand engaged थे डोर man कही भी आसपास नहीं था तब हमारा और एक main character जिसका नाम है जेक ये door open करने में उसे मदद करता है जेक उसे कहता है कि आसपास का area मुझे बहुत ही अच्छी तरीके से पता है अगर तुम्हें कोई भी help चाहिए तो मैं तुम्हें कर सकता हूँ कारली भी इसके लिए thankful है कारली के नीचे वाले floor पर ही जेक रहता है कारली एक दिन शूपर शॉप में कुछ बाइक कर रही होती है तब बहुत ही intrigue से उसे एक बुड़ा आत्मी जिसका नाम है अलेक्स ये देख रहा होता है ये उससे बात करता है और कहता है कि मैं भी तुम्हारी बिल्डिंग में रहता हूँ कारली सब बाइक करकर आगे चलती है तो उसका पीछा फिर से एलेक्स करता है एलेक्स कहता है कि मैं तुम्हारा पीछा नहीं कर रहा हूँ पर तुम्हारे flat में जो पहले रहती थी तुम उसी की तरह दिखती हो मुवी के वस में जिस लड़की को बिल्डिंग से धक्का दिया गया था उसका नाम था नियोमी सिंगर एलेक्स कारली को कहता है कि तुम नयोमी की तरह ही दिखती हो एलेक्स और नयोमी एक दुसरे के बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स थे नियोमी की जब डेथ हुए तो सब को लगा कि उसने सुसाइट की है बिल्डी में सब लोगों का सवाल होता है कि उसने ऐसा क्यों किया अलेक्स और कार्ली और भी बाते करते हैं अलेक्स एक प्रोफेसर है तो टीजिंग करने के लिए एक नई सिटी में जाने वाला है बहुत सालों से एक रिलिशन्शिप में थी वो टॉक्सिक बन चुकी थी तो उसने अब ब्रेक अप कर लिया है इसवाज़े से वो अपना न्यू अपार्मेंट वेगरा देखती है नेक सिन में हम देखते है कि नियोमी को उसका बॉस लंच के लिए लेकर जाता है यहावर एक आदमी से उसे वो मिलवाता है इस आदमी का नाम है जाए और एक व्राइटर है इसने कुछ बुक्स लिखी थी और उसी वज़े से मिलिनियर हो गया अब बहुत सालों से कुछ नया लिखनी के लिए वो स्ट्रगर कर रहा है बहुत जाक से कहता है कारली ने तुम्हारे बुक्स पढ़ी है उसे पसन आई ठीक जूट था तो कारली वही के वही उसे क्लियर कर देती है वो कहती है कि मैंने अभी तक तुम्हारे कोई भी बुक लिखनी पड़ी जैक कहता है तुम पढ़ोगी फो बहुत इंट्रेस्टिंग है कारली का बरता देखकर उसके बहुत जैक से कहते है कारली को कंट्रोल में रहना अच्छा लगता है कारली इस पर जरग घुससा होजाती है ये लंच यहीं खत्म होता है नेक्सीर में हम देख है कि तुम्हारा सिक्रेट एड्मेर हुँ नेक्स डे कारली जब जॉगिंग की लिए जाती है तो अचानक से जैक उसके सामने आ जाता है कारली की बिल्डी में रहता है कारली बहुत ही डर जाती है जैक भी उसे अपॉलजाइस करता है जैक ने कारली को मीटिंग सही से नहीं हो पाई थी, जैक जरा पूशी और कंट्रोलिंग कारेक्टर है, कारली को कोई कंट्रोल करें, उसे पसंद नहीं है, ये दोनों आगे जॉक करते हैं, तो कारली उससे बोचती है, क्या तुमने मुझे टेलिस्कोप बेजा था, जैक के था एक नहीं, जॉ कारली अपनी टेलिसकोप से सब देख रही होती है, वो स्टीट पर देखती है, तब उसके नहीं बर वाइडा और जैक एक दूसरे से बात कर रहे है, इनके बात करने की तरीके से लगता है, कि दोनों रिलेशन्शिप में है, जैक वाइडा को पैसे दे रहा है, ये भी हो द देखती है, कारली को सब लोग कहते है, कि वो नयोमी की तरह दिखती है, पुरा न्यूस वेपर निकालती है, और उसमें उसकी फोटो देखती है, वो सप्राइस्ट होती है, क्योंकि नयोमी और उसमें बहुत सारी सिमिलेटीज है, नेक सिन्वम देखते है, कि कारली नेक प और सब लोग इसे देखते हैं Party खदन होती है और सब लोग चले जाते जेक यही रुकता है जेक腳 कारली से पुछता है क्या तुम वर्काउट करती हो कारली कहती है कि मैं से स्टिकली वर्काउट वगना नहीं करती जेक बोलता है कि एक जीम है जहां में जाता हो, वहाँ तुम भी आ सकती हो कारली कहती ही कि जनरली जिम्स में बहुत सारे मिरियर्स होते है ये मिरियर्स उसे insecure feel कराते है जेक कहता है कि वहाँ कोई भी मिरियर नहीं है जेक intimidating है तो कारली भी इसके लिए मान जाती है जेक के जाने के बाद हम देखते है कि जैक अभी भी कारली के ही घर पर है जैक कारली से पुछता है कि तुम ज़्यादा बाहर नहीं जाती है वो कारली को डिनर पर लेकर जाना जाता है कारली कहती है कि शायद हम जा सकते है जैक इसे as a yes लेता है एक दिन कारली अपने basement में cloth wash कर रहे थी तभी अचनक से light चली जाती है वो अंदर burn होती है और बहुत डर जाती है वहाँ जेक पहुँच जाता है उसे बाहर निकालता है वो बहुत ही डरी हुई है तो जेक कहता है कि डरों मत ऐसा कभी कभी होता रहता है नेक्स डे जेक और कारली वर्काउट के लिए आते है वो कारली को वर्काउट करने में help करता है जेक कारली से पुछता है क्या तुमें लगता है कि मेरी इस तुमसे कम है इसी वज़े से हम एक दूसरे के लिए सही नहीं है कारली कहती है कि मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा जेक कहता है कि कोई भी प्रॉलम नहीं है इन दोनों को भूख लगी है तो जेक कारली को अपने घर लेकर आता है कारली जेक की अपार्मेंट डेखती है तो जेक कहता है कि मैं एक वीडियो गेम डेवलोपर हूँ इसलिए हमेशा घर पर ही रहता है यह दुन हैंग आउट करते है जेक कारली से कहता है कि तुम बहुत ही प्यूटिफुल हो उसके करीब आता है और एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है हम यहाँ देख सकते हैं कि जो भी सब कर रहे हैं यह सब रिकॉर्ड हो रहा है एक दूसरे के साथ बहुत सारे टाइम बिताने लग जाते है एक दिन से कारली से कहता है कि तुम्हारा एप्लिकेशन फास्ट अप्रोग हो गया था यह मेरी वज़ेस हुआ था एक्चुल में यह पूरी बिल्डिंग जेक की ही है कारली यह सुनकर सप्राइस्ट होती है जेक कहता है कोई भी मुझे परिशान न करे इसलिए यह बात मैं किसी को भी नहीं बताता कारली बूशती है कि जब से मैं मूव होई हो क्या तुम्हारी नजर हमेशा मुझ पर थी जे कहता है कि मुझे लगता है कि हम दोनों एक दुसरे के लिए perfect fit है इसके बाद next sim में हम एक room देखते है जहाँ पर पूरे building में हर एक आदमी के recording होती है हमें पता चलता है कि ये recording जे की कर रहा है कारली जब काम पर है तो अपने friend से बात करती है उसकी friend और Jack, यह दोनों weekend पर बाहर गए थे Carly पुछती है किया तुम दोनों के बीच में कुछ हुआ पर उसकी friend कहती है कि वो हमेशा तुमारे बारे में बाते करता रहा Carly भी अपनी new relationship के बारे में उसके friend को कहती है कारली जब घर पोछती है तो जेक ने बहुत सारे रोजेस उसके घर में रखे हुए है घर में जैक पी है कारली उसे देख कर बहुत ही सप्राइस्ट होती है वो पोछती है कि तुम अंदर कैसा है जैक कहता है कि तुम्हारा डोर ओपन था कारली कहती है कि मेरा डोर में कभी भी ओपन नहीं रखती जैक को मालूम है जेक और कारली अब एक साथ है जैक उसे यहता है जेक एक अच्छा आदमी नहीं है नियोमी के साथ भी उसका चक्कर था नियोमी जेक की वज़े से बहुत ही डिस्टब थी ये चीज उसने अपने साइकोलोजिस्ट को भी कही थी वो अमिर है तो उसे लगता है कि वो सब कुछ कर सकता है क्या उसने तुम्हें बता है कि पूरी बिटिंग उसकी ही है कारली कहती है कि हाँ मुझे पता है और जैक को निकल जाने के लिए कहती है ये सब जैक देखी रहा था तो कारली को कॉल करता है उसे डिनर के लिए बाहर लेकर जाना चाता है ये रेस्टार्ण में आते है और सब लोग के सामने ही एक दुसरे से बहुत फ्लेट करते है आस-पास के लोग ही इन्हें देखकर ओकोर्ड हो जाते है रात में घर आकर एक दुसरे के साथ इंडिमेट हो जाते है कारली बीच रात में ही फिरसे अपने अपार्मेंट में जारी होती है जैक कहता है कि तुम यही सो सकती हो मौर्ने में हम रिकफर्स कर सकते है यह एक relationship की तरह है तो कारली यह नहीं चाहती कारली कहती है कि मैं hurt होने से बहुत डरती हूँ कारली जैक से बुशती है क्या तुमारी और Naomi की कोई relationship थी जैक कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है एक बार उसने मुझ पर move करने की कोशिश की थी पर मैं interested नहीं था जेक को यादा आता है और कहता है कि जेक और Naomi की relationship थी रात में कारली जग को call करती है वो एक झूट कहती वो कहती है कि मेरी नेमे मुझे से बात कर रही थी तो ऑसने कहा कि तुम्हारा और Naomi का relationship था जैक और वाइडा को भी कार्ली ने एक साथ देखा है और कार्ली को जैक बहुत है अजीब लगता है तो उसके बारे में और भी इन्फॉर्मेशन निकलवाने के लिए वाइडा से will बात करना चाहती है और वाइडा बहुत वीज़ी है तो उससे बात ने कर पाती नेक्सेन वहम देखते है कि वाइडा जब बेस्मेंट में अपनी लॉंट्री कर रही होती है तभी उस पर हमला हो जाता है कारली वाइडा की चीके सुन दिये जब वो नीचे जाती है तब उसके पास जैक है इस सीन से लगता है कि जैक नहीं वाइडा का मर्डर किया है जैक को इंटररेट करने के लिए पुलिस लेकर जाते है पुलिस उससे कहते है कि तुमारी बेल्डी में दो लड़कियों की डेथ हो चुकी है एक कोइंसिडन्स नहीं हो सकता वाइडा के अबर्मेंड में जैक की फोटोस थी यानि कि एक दूसरे की रिलिशन्शिप में हो सकते है यह भी पुलिस को शक जाता है जैक कहता है यह मुझे फ्रेम किया जा रहा है यह सब जेक कर आओगा जेक अजीब है यह पुलिस को बताता है पर पुलिस इस पर बिलीव नहीं करते कारली जैक से बहुत ही डरी हुई है वो जैक के साथ है वो जैक को कहती है कि जैक को बेल मिल सकती है जैक कहता है कि अगर वो वापस आया तो हैं पता चल जाएगा कारली कहती है कि कैसे पता चलेगा जेक फिर उसे उसके सिग्रेट रूम में लेकर जाता है जहाँ पर वो सब कुछ रेकॉर्ड करता है उसे वो सब कुछ दिखाता है और कहता है इस बिल्ली में हर एक आदमी कौन देख सकते है जेक की मदर एक टीवी शो करती थी जेक को देने के लिए उसके पास टाइम नहीं था वोमेशा अपनी मदर को टीवी पर ही देखता था वो बड़ा हो गया उसकी मदर गुजर जाने के बाद उसकी आदत नहीं गई सब लोग के घर में क्या चल रहा है यह उसे देखना अच्छा रगता है कारली यह सब देखकर बहुत ही शौक्त होती है कारली फिर इस सिस्टम को पुरी तरीके से जान लेती है सब लोग के घर में क्या चल रहा है यह देखने के लिए कारली भी बहुत ही क्यूरियस है वो बहुत गंडों तक यही देखती रहती है एक स्क्रीन पर वो देखती है तब एक चोटी लड़की को उसके स्टेफ फादर मोलेस्ट करते है यह देखकर उसे बहुत ही बुरा लगता है नेक्स्ट है यह चोटी लड़की और उसके स्टेफ फादर कारली से लिफ्ट में मिलते है ये चोटी लटकी कारली से कहना चाती है कि उसके साथ जो हो रहा है गलत हो रहा है पर वो बोल नहीं पाती कारली को क्या चल रहा है इस सब कुछ पदा है पर वो तर немного बोल भी नहीं सकती वो फिर call करकर step father को धमका दिये अगर फेसे उसने उस लड़की के साथ कुछ भी किया तो उसे मार देगी इसके पास स्टेफ फादर भी डर गया और उस लड़की से उसने माफी मांगी यह सब कारली ने उस मॉनिटर्स पे देखा कारली जेग से बात करती है गहती है कि जो भी तुम कर रहे हो इसी वज़े से तुम्हारे पास बहुत जादा पावर आजाती है यह सही नहीं है लोग की लाइफ प्राइवेट होती है तो ऐसे उससे रहने देना चाहिए जेग कहता है कि जिस तरह से तुमने उस चोटी लड़कियों को हल्प किये उसी तरह से हम सब लोग को हल्प कर सकते है कारली जब घर पर पहुछती है तो वहा फिर से जैक अल्रेडी घर पर था जैक के हाथ में गन भी है वो कारली को जेक को कॉल करने के लिए कहता है जेक काम कर रहा था तो कारली की घर में क्या चल रहा है यह उसने नहीं देखा वो नीचे आता है तो जैक उस पर भी गन रखता है वो कहता है कि तुमने इन नायों में को मारा है यह तुम एड्मिट करो जेक इस पर मरा करता है Jack कहता है कि जिस तरह से तुमारी मदर मरी थी शोर में से गिर कर उसी तरह से Alex भी मरा है तुम ही हो जो सब लोग को इस बिल्ली में मार रहे हो जेक Jack से कहता है कि तुमारे बास Naomi को मारने के लिए मोटिव था मैं हमेशा से सब कुछ देख रहा था इस घर की जावी नाव में नहीं तुमें दी थी इसी वज़े से हमेशा तुम अंदर आ जाते हो तुम नाव में के साथ रिगलेशनशिप में थे और तुमें प्रॉलम आ चुका था तुमें डिसफंक्शन हो आ था इसी वज़े से नावमी के साथ तुम कुछ भी कर नहीं पा रहे थे नावमी किसी को कुछ भी ना बता है इसलिए तुमने उसे मार डाला यहाँ फिर जैक और जेक में फाइट होती है और इस फाइट में जैक को ही गोली लग जाती है पुलिस फिर इन दोनों का स्टेटमेंट लेते है जैक के पास अपरमेंट की जो चावी थी ये भी पुलिस को मिज जाती है यानि कि अपने टेस्टिमोनी में कारली और जेक ने अभी-अभी जो भी सब कहा है ये सब को सही है पुलिस भी फिर वहां से चले जाते है कारली और जेक अब अकीमेंट हुए थे क्या तुमने वो भी रेकौड किया था जेक कहता है कि हा कारली ये सब देखती है वह फिर कहती है कि इससी डिलीट कर दो जेक इससी डिलीट कर देता है जेग ने उनकी टेप चुपा कर रखी थी जहाँ पर उसने चुपाई थी तो कारली कैमेरे से वो भी देख ले थी है जेग फिर कारली से कहता है कि मुझे ज़रा भूक लगी है हम दोनों के लिए मैं कुछ लेकर आता हूं जब वो बाहर जाता है तो जेग ने जहाँ पर उनकी टेप चुपा कर रखी थी ये टेप वो ढून लेती है टेप को जब वो प्ले करती है तब उसे पता चलता है कि नायमी और जेग इन दोनों में रिलेशनशिप थी है जेग वापस आ जाता है और उसे पता चलता है कारली को उसकी टेप मिल चुकी है कारली डर कर उस रूम का दर्वाजा बन कर लेती है जेग उसे डोर ओपन करने के लिए गयता है पर कारली नहीं करने वाली जेग दर्वाजे को तोड़ कर अंदर आ जाता है जेग अपनी सभाय में गयता है मेरी उसके साथ जो भी relationship थी उसके कोई meaning नहीं था मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ हम दोनों में जो है ये words में express भी नहीं हो सकता कारली इन जो tape लगाई थी ये चल ही रही थी इसी tape में Naomi जी स्रात मरी थी वो भी record हुआ है उसे किसी ने push किया था ये उसमें दिख रहा है कारली इस tape को zoom करती है और notice करती है कि ये jack ही था जिस ने Naomi को मारा था कारली को लग रहा था कि जेख ने Naomi को मारा था जेख जेख को frame करना चाहता था इसलिए सब कुछ कर रहा था जेक इनोसेंट है पर कारली अभी भी गुश्से में है जेक जो भी सब करता है उसे बहुत गलत लगता है कारली के पास एक गण है तो सब स्क्रीन्स वो फोड देती है इसके बाद रिमोट लेकर सब कुछ मिटा देती है वो जेक को कहती है कि रियल लाइब जीयो सही एक्स्प्रियेंस लो ये सब गलत है और वहाँ से चली जाती है वो जेक के साथ अब कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रखना चाती है अगर हम देखे तो जेक एक स्टॉकर टाइप ही कारेक्टर था हमेशा से उसकी कारली पर नजर थी कारली पहले ही अपने बहुत सारे साल एक टॉक्सिक रिलेशन्शिप में वेस्ट कर चुकी है जेक के साथ वो अकर रहेगी तो फिर से वही होगा तो इसी वज़े से उसके साथ अब नहीं रहने वाली यही मूवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी इस लेकर आद रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्स्राइब कर दीजे और बेन अड़िशन आइकोन दमने मत भूलिए